jaya bachchan अक्सर अपने बेबाक बयान और अपने गुस्से के लिए बॉलीवुड में जानी जाती हैं। अक्सर jaya bachchan का गुस्सा ज़्यादातर पेपराजीज पर ही भड़कता है। वहीं बॉलीवुड की वेटरन एक्टर jaya bachchan ने दिल खोलकर अपनी बात what the hell navya के दूसरे सीजन में रखी, जिसका लेटेस्ट एपिसोड काफ़ी वायरल हो रहा है। इस एपिसोड में नव्या की मां श्वेता नंदा बच्चन, नानी jaya bachchan और भाई अगस्त्य नंदा नजर आ रहे हैं और मॉडर्न पुरुषों के टॉपिक पर बात करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। इस बातचीत के दौरान jaya bachchan ने कुछ ऐसा कह दिया जो अब सुर्खियों में है। दरअसल इस बातचीत में नव्या पुरुषों और उनके टॉक्सिक बर्ताव को लेकर बात कर रही थी। ऐसे में उनका कहना था कि महिलाएं कैसे इंडिपेंडेंट फील करना चाहती हैं और डेट पर खाने के लिए पेमेंट करना चाहती हैं। ऐसे में jaya bachchan का कहना है कि जो महिलाएं इस तरीके का काम करती हैं वो बेवकूफ़ हैं। जया का कहना यहाँ पर खास तौर पर यह था कि अगर डेट पर महिलाएं खुद ब खुद अपने बिल का भुगतान करती हैं तो वो बेवकूफ़ाना हरकत कर रही हैं। दरअसल नव्या अपने पॉडकास्ट पर ये एक्सप्लेन कर रही थी कि कैसे फेमिनिज्म के बाद एम्पावर्ड फील कर रही हैं महिलाएं, खुद से सब कुछ करना चाहती हैं। अगस्त्या को एड्रेस करते हुए उन्होंने कहा, जैसे आजकल अगर एक लड़की को डेट पर बाहर ले जाएं और पेमेंट करना चाहते हैं तो उनमें से कई लड़कियां बुरा मान जाती हैं, क्योंकि लड़कियां चाहती हैं कि वो खुद अपने बिल का भुगतान करें। नव्या अभी अपनी बात पूरी ही कर रही थी कि बीच में उनकी नानी jaya bachchan चिल्लाते हुए ये कहती हैं कि अगर लड़कियां इस तरीके की हरकत करती हैं तो ये एक बेवकूफ़ाना हरकत है। अब इस पर लोगों ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया देनी शुरू कर दी है और लोग jaya bachchan से सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर इस तरीके से jaya bachchan की सोच किस वजह से सामने आई है।